नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा और आज देश की बड़ी खबरों के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं। हमारी कोशिश होती है कि आप एक क्लिक के जरिए जान जाएं कि देश दुनिया में क्या कुछ हो रहा है। आज की देश की सबसे बड़ी खबर प्रधानमंत्री मोदी से जुड़ी हुई है। जी हाँ, आज वो छत्तीसगढ़ पहुंचे थे। छत्तीसगढ़ में भिलाई परियोजना को नए सिरे से और नए इस्पात संयंत्रों का जो शुभारंभ है वो उनके हाथों हुआ है। आपको ध्यान होगा, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी की हत्या की साजिश का खुलासा हुआ था एक चिट्ठी के जरिए, जो कि नक्सलियों के गुट से जुड़ा हुआ बताया जा रहा था। शायद उस लिहाज से भी इस संबोधन में इस बात को बहुत ही महत्वपूर्ण ढंग से प्रधानमंत्री मोदी ने रखा है। छत्तीसगढ़ के दौरे पर थे, रायपुर में थे और तमाम जो छत्तीसगढ़ से जुड़ी हुई चीज़ें थी उसका उन्होंने अपने संबोधन में उल्लेख किया। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में इस साल चुनाव होने हैं और इस लिहाज से भी प्रधानमंत्री का ये दौरा बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरी खबर भी प्रधानमंत्री मोदी से ही जुड़ी हुई है। दरअसल कल शाम साढ़े सात बजे के आसपास एक UFO, जिसे कहते हैं अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट, ये प्रधानमंत्री आवास से ऊपर जाता सामने नजर आया, ऐसा कुछ लोगों का मानना है। उसके बाद से सिक्योरिटी एजेंसीज जो है वो अफरा तफरी में उसकी जांच शुरू कर दी गई है। जो सी I S F की पूरी टुकड़ी है वो इस पर काम पे लग चुकी है और जो अहम दिल्ली का जो कंट्रोल, वायु का जो कंट्रोल है, वो जो कमेटी देखती है, जो एजेंसी देखती है, वो भी इस पर पूरी तरह से संजीदा हो चुकी है और अब इसकी जांच की जा रही है। दरअसल सुरक्षा को लेकर प्रधानमंत्री की लगातार काफ़ी ज़्यादा मामले इस तरीके के सामने आ रहे थे। UFO जो कि प्रधानमंत्री आवास के ऊपर से गुजरा है, वो गुजरा है या नहीं अभी इसकी जांच होगी, पर कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि एक UFO unidentified flying object प्रधानमंत्री आवास के ऊपर देखा गया है। जांच का विषय है, इस खबर की अपडेट्स हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। अगली खबर का रुख कर रहे हैं। अगली खबर गंगा से जुड़ी हुई है। जी हाँ, नितिन गडकरी जल संसाधन और इस वक्त जो गंगा उत्थान का पूरा काम है वो उन्हीं का मंत्रालय देख रहा है। उन्होंने कहा है कि साल दो हज़ार उन्नीस तक अस्सी फीसदी गंगा को शुद्ध कर दिया जाएगा, साफ कर दिया जाएगा। हालांकि जिस तरीके का प्रोजेक्ट गंगा स्वच्छता को लेकर अभी तक केंद्र सरकार का सामने आया है वो उसे फेल मान सकते हैं, क्योंकि जितना भी पैसा इस प्रोजेक्ट के लिए आया है वो अब तक खर्च नहीं किया गया है। कहा यह जाता है कि अगर किसी प्रोजेक्ट के लिए कोई पैसा आए और वो खर्च ना हो तो उसमें भी नाकामी मंत्रालय की होती है, उस परियोजना से जुड़ी हुई संस्था की या उस परियोजना से जुड़े हुए लोगों की होती है। बहरहाल नितिन गडकरी साहब ने ये कहा है कि दो हज़ार उन्नीस तक गंगा अस्सी फीसदी साफ होंगी। देखना है इनके इस दावे का जो मूर्त रूप है वो कब सामने आता है।
अगली खबर का रुख कर रहे हैं सलमान खान। जी हाँ, आपको याद होगा कि सलमान खान को लगातार जान से मारने की धमकी मिल रही थी और इसी कड़ी में एक बार फिर ये कहा जा रहा है कि सलमान खान रेस थ्री का रिलीज के लिए प्रमोशन लगातार कर रहे हैं और जगह जगह आम लोगों के बीच जा रहे हैं। इस बीच ये खबर आ रही है कि सलमान खान को एक बार फिर जान से मारने की धमकी मिली है। उनके पिता सलीम खान लगातार कह रहे हैं कि ये सलमान के साथ कोई पहली बार नहीं हुआ है, ये कोई पहला वाकया नहीं है, लेकिन इस बार मामला ज़्यादा गंभीर है क्योंकि हाल ही में एक गिरफ्तारी भी हुई है सलमान की हत्या की साजिश करने के लिए जो तैयारियां थी उसे लेकर एक बड़ी गिरफ्तारी भी गुड़गांव से की गई थी। अब देखना यह है कि इस मामले में पुलिस किस तरीके से जांच करती है या धरपकड़ करती है। तो ये हो गई देश की बड़ी खबरें, लेकिन खेल जगत की खबर हम आपको बता रहे हैं। आज की जो बड़ी खबर है, इंडिया अफगानिस्तान के बीच टेस्ट मैच चल रहा है और आपको बता दें चिन्नास्वामी स्टेडियम में बारिश की वजह से ये मैच बाधित हुआ है। टॉस जीतकर टीम इंडिया ने पहले बैटिंग की थी और दो सौ अड़तालीस रन एक विकेट के नुकसान पे टीम इंडिया ने बना लिया था। फिलहाल इंतजार हो रहा था कि दिन खत्म होते होते तक अगर बारिश खत्म हो जाए तो मैच फिर से शुरू हो, लेकिन ऐसी उम्मीद नहीं लग रही है। प्रदर्शन टीम इंडिया का इस मैच में बेहद शानदार रहा है और अगर इस तरीके का ही मौसम रहता है तो मैच ड्रॉ की ओर निश्चित ही बढ़ेगा। इस मैच की अपडेट्स भी हम आप तक पहुंचाएंगे। तो ये थी आज देश की बड़ी खबरें, देश दुनिया से जुड़ी हुई खबरें जो हम आप तक पहुंचा रहे थे। आप हमारा video अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका आने वाला कल आज के दिन से कहीं ज़्यादा बेहतर हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद, नमस्कार।